सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको आपके मोबाइल में missed call का जो notification है वो शो नहीं होता है, या फिर जो है आपके स्टेटस बार में या फिर जो है आपके होम स्क्रीन पे, अगर दोनों ही जगह आपको missed call का जो है notification शो नहीं होता है गाइज, तो आज की वीडियो में मैं इसी के बारे में आपको बताने वाला हूं कि ये जो है किस वजह से आता है और क्यों और कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं हमें इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए क्या करना होगा। आप देख सकते हैं आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, आपको यही काम करना होगा और आपका काम बन जाएगा गाइज। सबसे पहले करना क्या है गाइज, आपको जो है अपने मोबाइल को एक बार जो है पावर बटन दबा के रखना है और इसको रिबूट कर लेना है। यहाँ पर रिबूट का ऑप्शन है, आपके मोबाइल में रिस्टार्ट का ऑप्शन हो सकता है, आप जो है रिबूट या रिस्टार्ट कर सकते हैं गाइज। इतना करने के बाद देख लीजिए आप फ़ोन करके आपको जो है जो missed call का notification है शो हो रहा है या नहीं हो रहा है। उसके बाद आपको एक काम करना होगा गाइज, आपके मोबाइल में जो है फ़ोन ऐप से रिलेटेड जो है एप्लीकेशंस होंगी, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जिनको आप यूज़ करते हैं, उनको जो है आपको अनइंस्टॉल कर देना है। और एक और बात का ध्यान रखना है, आपके मोबाइल में ट्रू कॉलर जो एप्लीकेशन है गाइज उसको नहीं रहने देना, उसको जो आपको अनइंस्टॉल करना है गाइज। इस एप्लीकेशन की वजह से जो है आपको notification में या फिर आपके होम स्क्रीन पर जो है missed call अलर्ट जो है आती है, missed call आती है, उसका notification शो नहीं होता। इसकी वजह से इसको जो है आप अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल कर दीजिएगा इस ट्रू कॉलर को, ठीक है। इसके अनइंस्टॉल करते ही आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, तो आप ये काम ज़रूर करिएगा गाइज। उसके बाद जो है आपको करना क्या है, अगर फिर भी नहीं होता आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो फिर मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद जो आपको सेटिंग में आना है, सेटिंग में आने के बाद जो है ऐप्स में आ जाना है गाइज। ऐप्स में आने के बाद मैनेज ऐप्स में आइए और यहाँ पर आपको जो है अपने फ़ोन ऐप पर आ जाना है। यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ PHON। यहाँ पर देख सकते हैं मैं फ़ोन एप्लीकेशन में आ चुका हूँ। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने होगा notification, notification पे आ जाइए। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा शो ऐप आइकन बैच, यहाँ पर जो है इसको अनेबल कर दीजिएगा। इस ऑप्शन को आप जो है ज़रूर से अनेबल रखिए, आपका जो है यहाँ पर जो है ये ऑप्शन ऑफ होगा, इसको अनेबल आपको करना होगा गाइस। यहाँ पर देख सकते हैं लॉक स्क्रीन notification, इसको भी आप अनेबल कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं जितने भी आपको यहाँ पर जो ऑप्शन मिलेंगे आप इनको अनेबल कर सकते हैं। उसके बाद जो है बैक आ जाइए। बैक आने के बाद आपको जो है एक और काम कर लेना है। यहाँ पर आपको जो है notification का अदर ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं आप आपकी सेटिंग में notification का ऑप्शन है, इस पर जाइए। इस पर जाने के बाद गाइज आपको जो है ये ऑप्शंस मिलेंगे यहाँ पर। अब आपको गाइज यहाँ पर notification शेड में आना है और यहाँ पर नॉच एंड स्टेटस बार पर आ जाना है और यहाँ पर आपको ये ऑप्शंस देखने को मिलेंगे गाइज। यहाँ पर आपको स्टेटस बार में दिखेगा show icon for incoming notification, यहाँ पर इसका ये ऑफ होगा आपका, जो इसको जो है ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद और भी देख सकते हैं आप बहुत सारे notification है, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, but show icon for incoming notification इसको जो है ज़रूर से अनेबल कर दीजिएगा। आप देखिएगा आपकी जो प्रॉब्लम है सोल्व हो जाएगी गाइज। एक और बात का आपको ध्यान रखना है, कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन हो जिसको आप जो है डायलर पैड के रूप में यूज़ करते हो या फ़ोन के फ़ोन एप्लीकेशन के रूप में यूज़ करते हो या फिर जो है ट्रू कॉलर जैसी एप्लीकेशन जिनका आप यूज़ कर रहे हैं तो उसको ज़रूर से जो है आप अनइंस्टॉल कर दीजिए, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी गाइज। बस आज के वीडियो में यही बताना था कैसे आप जो है इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.